जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सबका एक बार फिर हमारे अपने YouTube channel study with Shubham में। तो आज मैं आप लोगों को I C A R I A R technician T one का जो रिज़ल्ट है उससे संबंधित जो भी अपडेट निकल कर आई है तो उसके बारे में हम लोग इस वीडियो में बात करने वाले हैं, क्योंकि आप लोगों का जो एग्ज़ाम है लगभग पचास दिन बीत चुके हैं, लेकिन आप लोगों का जो रिज़ल्ट है वो अभी भी डिक्लेयर नहीं किया गया है। तो अगर बात करें हम लोग इसका रिज़ल्ट कब तक आने वाला है, तो हम लोग अप्रैल महीने में इंतज़ार कर रहे थे कि इसका जो रिज़ल्ट है वो बहुत जल्द ही डिक्लेयर किया जाने वाला है, लेकिन अप्रैल महीने में भी इसका रिज़ल्ट नहीं डिक्लेयर किया गया है। तो इसके बारे में मैं आप लोगों को पूरी इन्फॉर्मेशन बताने वाला हूं कि आप लोगों का जो रिज़ल्ट है वो मई महीने में आएगा या फिर नहीं आएगा। अगर मई महीने में आने वाला है तो किस वीक में रिज़ल्ट आने की सबसे ज़्यादा उम्मीद है, तो इसके बारे में पूरी इन्फॉर्मेशन हम लोग इस वीडियो में जानेंगे। लेकिन उससे पहले अगर आप किसी भी एसएससी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, अगर आप लोगों को प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर या उसके प्रैक्टिस सेट चाहिए तो आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर करें। मैं आप लोगों को प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर और प्रैक्टिस सेट ज़रूर प्रोवाइड कराऊंगा। तो बिना किसी देरी के वीडियो को शुरू कर लेते हैं। तो अगर बात करें कि इसका जो रिज़ल्ट है वो किस वीक में आने वाला है मई में, तो यहाँ पर मैंने एक स्टोरी डाली थी जिसमें आप देख सकते हैं कि I C A R I A R result कब आ रहा है। तो यहाँ पर मैंने जो मई का वीक जितने भी होते हैं, first week, second week, third week या फोर वीक, तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि जो सबसे ज़्यादा कमेंट किए गए हैं वो फर्स्ट वीक में, यानी आप लोग ने फर्स्ट वीक को सबसे ज़्यादा लाइक किया। तो यहाँ पर मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ कितने लोगों ने वोटिंग की थी। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि चार सौ चौहत्तर लोगों ने वोटिंग की थी, जिसमें सत्तर प्रतिशत लोगों का कहना है कि फर्स्ट वीक में इसका जो रिज़ल्ट है वो आ जाएगा। तो इसके बारे में मैं आप लोगों को और भी इन्फॉर्मेशन है वो भी मैं दिखा देता हूँ। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं I C A R I A technician T one का रिज़ल्ट कब आएगा। तो यहाँ पर जैसा कि दिया गया, जैसा कि आप सभी छात्रों को पता है, कुछ दिन पहले ही I A R technician T one की परीक्षा का आयोजन किया गया। ऐसे में सभी स्टूडेंट को अब अपने स्कोर जानने की इच्छा और रिजल्ट का इंतज़ार है। तो इस लेख के माध्यम से आपको बताना चाहूँगा कि विभिन्न इंटरनेट सोर्स के अनुसार I A R I technician का जो रिज़ल्ट है अप्रैल या फिर मई के महीने में कभी भी घोषित कर दिया जाएगा। यानी आप लोगों को हंड्रेड परसेंट इस महीने में आप लोगों का जो रिज़ल्ट है वो मिल जाएगा, यानी मई के महीने में डिक्लेयर कर दिया जाएगा रिज़ल्ट आप लोगों को हंड्रेड परसेंट। लेकिन इसमें आप लोगों को कहीं भी भी नहीं दिया गया कि आप लोगों का जो रिज़ल्ट है फर्स्ट वीक में ही डिक्लेयर किया जाएगा। इसमें आप लोगों को कोई भी ऐसी इन्फॉर्मेशन देखने को नहीं मिल सकती है। तो यहाँ पर आप अगर आप लोगों का जो रिज़ल्ट है वो डिक्लेयर कर दिया जाएगा तो यहाँ पर आप लोग इस लिंक से अपना स्कोर और रिज़ल्ट जो भी आएगा तो यहाँ पर आप चेक कर सकते हैं। मैं आप लोगों का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड करा दूंगा। जैसे ही आप लोगों का रिज़ल्ट डिक्लेयर कर दिया जाएगा, आप ऊपर ही जैसे लिंक पर क्लिक करेंगे आप लोग अपना जो रिज़ल्ट है वो देख सकते हैं, यानी इसका स्कोर कार्ड जो भी है रहेगा, आप यहाँ पर आईडी पासवर्ड लॉगिन करके अपना रिज़ल्ट देख सकते हैं। तो आज की वीडियो में इतनी इन्फॉर्मेशन। अगर एसएससी के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर या फिर प्रैक्टिस सेट चाहिए तो आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, जब ज़रूर मैं आप लोगों को प्रोवाइड कराऊंगा। तो आज की वीडियो में बस इतनी ही, मिलते हैं अगली वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। Thanks for watching.